जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं DK News. उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव से पूर्व सभी राजनीतिक दल अपने अपने चुनावी अभियान में जुटे हुए हैं। बुधवार को आयोजित सामाजिक सम्मेलन में मुख्यमंत्री Yogi Adityanath ने कहा कि उनके शासनकाल में माफिया राज का अंत हुआ है। अपराधियों के खिलाफ हमारी नीति किसी से छिपी नहीं है। मुख्यमंत्री Yogi Adityanath ने सामाजिक सम्मेलन में कहा कि पिछले साढ़े चार साल में आपने देखा होगा कि सत्ता की सरपरस्ती लेकर जो माफिया अपराधी तांडव करते थे, आज जब कार्रवाई हो रही है तो उन्हीं सरपरस्तों की परेशानी हो रही है। उत्तर प्रदेश में अपराध और अपराधियों के लिए नीति किसी से छिपी नहीं है। अपने शासनकाल को दंगा मुक्त करार देते हुए सीएम योगी ने कहा कि कोई दंगा नहीं हुआ है, नहीं तो कोसी कला से दूसरे कोने तक दंगे होते थे। उन्होंने कहा कि व्यापारियों के लिए व्यापारी कल्याण बोर्ड का गठन करके 10 लाख की बीमा दे रहे हैं। कोरोना महामारी के खिलाफ सरकार की तैयारियों के बारे में सीएम योगी ने कहा कि महामारी के खिलाफ लड़ाई लड़ी जा रही है। UP का माहौल पहले से बेहतर किया गया है। एक जिला एक उत्पाद अभियान के बारे में सीएम योगी ने कहा कि उत्तर प्रदेश की अलग पहचान बनी है, जो पिछली सरकारों में मृतप्राय हो चुकी थी, उन पहचानों को एक जिला एक उत्पाद कार्यक्रम चल रहा है। उन्होंने कहा कि वोकल फॉर लोकल के लिए AtmanirbharBharat की परिकल्पना को साकार किए जा रहे हैं। इन सभी कामों से आप सबकी खुशहाली के रास्ते तय हो रहे हैं। मुख्यमंत्री योगी ने कहा कि हम लोगों से बड़ी लड़ाई व्यापारी हितों के लिए किसी ने नहीं लड़ी है। मैंने स्वयं आंदोलन और गिरफ्तारी दी थी। पिछली सरकारों में गुंडे माफियाओं के राज था, व्यापारियों को बंधक बनाकर अराजकता फैलाते थे। अब तो ऐसा नहीं है। उन्होंने कहा कि हम सबकी ताकत एकता में है। एकजुट होकर जब ताकत बनेंगे तो भारत मजबूत होगा। अगर जाति के नाम पर विभाजित होंगे तो दंगाई मजबूत होंगे। हमको विपक्ष की इस मंसूबे को सफल नहीं होने देना है। यही आज सबकी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। देश में आज 100 करोड़ वैक्सीन डोज दिए जाने के रिकॉर्ड पर सीएम योगी ने कहा कि आज 100 करोड़ को मुफ्त वैक्सीन देने वाला दुनिया का एकमात्र देश भारत बना है। इसे मोदी वैक्सीन, BJP वैक्सीन बताने वाले क्या माफ़ी मांगेंगे? ये चाहते थे लोग मरे, धन जन की हानि हो, अराजकता फैले, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व में ऐसा नहीं हो पाया। UP के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath ने गुरुवार को लखनऊ में अति विशिष्ट अतिथि गृह नैमिषारण्य का लोकार्पण किया। बता दें कि हाल ही में UP सरकार ने दिल्ली के UP भवन समेत कई सरकारी गेस्ट हाउस और भवनों का नाम बदलकर प्रदेश के स्थलों और नदियों के नाम पर रखने का फैसला किया था। उत्तर प्रदेश भवन नई दिल्ली का नया नाम उत्तर प्रदेश भवन संगम नई दिल्ली कर दिया गया है। इसके अलावा विशिष्ट अतिथि गृह डालीबाग लखनऊ का नाम विशिष्ट अतिथि गृह यमुना डालीबाग लखनऊ किया गया है। तो दोस्तों, देश दुनिया की खबरों के लिए आप देखते रहिए DK News. धन्यवाद।